इस भाग दौड़ की लाइफ में सबसे आसान ब्रेकफास्ट होता है sandwich. तो आज मैं लेके आई हूँ दो तरह की sandwich जो आप झटपट बना करके आप टिफ़िन में या आप अपने ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं इसमें बटर ऐड कर रही हूँ। तो बटर हमें बिल्कुल थोड़ा सा हाफ़ टी स्पून यहाँ पे थोड़ा सा पत्ता गोभी लिया है जिसकी क्वांटिटी ज़्यादा है, यानी एक कटोरी बारीक कटे हुए प्याज है और एक शिमला मिर्च यानी कैप्सिकम। अब इन दोनों को यानी पत्ता गोभी और शिमला मिर्च को इसमें मैं डाल दूँगी और इसे एक मिनट के लिए बिल्कुल स्लो फ्लेम पे इसे मैं भून लूँगी। इसे हमें ज़्यादा तेज़ आंच करके नहीं भूनना है, ना पकाना है, बस हल्का सा इसका मॉइस्चराइज़र जो है उसे कम करना है, इसकी क्रंचीपन नहीं ख़त्म करना है, बस हल्का सा इसे भूनना है। तो देखिए अब ये भून गया है, इसमें मैं प्याज ऐड कर दूँगी, chilli flakes half teaspoon add कर दूँगी और हाफ़ टी स्पून ओरिगेनो। ओरिगेनो नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसे स्किप कर सकते हैं और आप यहाँ पे ब्लैक पेपर ऐड कर सकते हैं। ब्लैक पेपर मैं ऐड करूँगी लेकिन लास्ट में। तो अब इसे हम एक मिनट के लिए सेक लिए। अब इसे हम एक मिक्सिंग बाउल में ऐड कर देंगे। आप इसे हरा भरा ब्रेकफास्ट बोल सकते हैं। यहाँ पे मैंने मेयोनी लिया है, तो इसमें हम दो बड़े चम्मच भर के मेयोनी ऐड कर देंगे। जब आप कैफ़े पे जाते हैं और खाने के लिए तो इसी तरह का आपको sandwich तैयार मिलता है। यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि मेयोनी और वेजिटेबल अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए अब यहाँ पे मेयोनी थोड़ी सी कम लग रही है तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा और ऐड करूँगी। तो यहाँ पे एक चम्मच और ऐड कर रही हूँ और हाफ टी स्पून से भी कम ब्लैक पेपर। आप अगर बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप मत ऐड कीजिए। तो अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं और अब हम बनाते हैं sandwich. तो यहाँ पे देखिए मैंने ये sandwich वाली वाइट ब्रेड लिया है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं। और इसे हम इस तरह से फैला देंगे, तो अच्छे से फैलाएंगे, थोड़ी सी मोटी लेयर। और अब इसे हम फैला करके और दूसरी ब्रेड को रख के उसके बाद ब्रेड कट करेंगे। तो देखिए आप हमेशा ये जो फीलिंग है इसे रख करके फिर ब्रेड कट कीजिए ताकि इसकी जो आउटलाइन है, जो इसकी बेटर है, बाहर ना निकले। और देखिए इस तरह से हम कट कर लेंगे तो इसकी जो फिनिशिंग है बहुत अच्छा आता है, एकदम मार्केट की तरह। अगर आप ब्रेड पहले से काट लेंगे और फिर ये जो बेटर है उसे ऐड करेंगे ना, तो आपका आधा इधर निकला रहेगा, कहीं प्याज कहीं पत्ता गोभी, इस तरह से। तो अब इसे हम इसे कट कर लेंगे और बस ये हमारा sandwich तैयार है खाने के लिए।
देखिए, आप कैफ़े का sandwich भूल जाएँगे और इतनी हेल्दी आप घर पे बना सकते हैं। देखिए, और बच्चे भी वेजिटेबल है इसमें, इतनी हेल्दी है कि बच्चे भी खुश होकर के खाएँगे। चलिए अब हम यहाँ पे दूसरा बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैंने यहाँ पे भी दो ब्रेड लिया है और इसे हम ऊपर से ये ऐड कर देंगे। इसमें हमें टमाटर या हमें प्याज अलग से कोई पीस बना करके इसमें ऐड नहीं करना है। ऊपर से मैं थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ ऐड कर रही हूँ, आपके पास स्लाइस वाली है तो उसे भी ऐड कर सकते हैं। और ये वाले sandwich में हम साइड से कट नहीं करेंगे, इसमें कट हम नहीं करते हैं क्योंकि इसे हमें ग्रिल करना है। और वो अगर आपके पास ग्रिल नहीं है तो हम इसे तवे पे करेंगे। तो ऊपर से हम थोड़ा सा बटर लगा देंगे सिर्फ ऊपर वाले साइड से, और नीचे वाले साइड में हम पैन में बटर लगाएंगे इस तरह से। और बस अब यहाँ पे ब्रेड हम डाल देंगे। देखिए इस तरह से डाल देंगे और इसे भी स्लो फ्लेम पे एक मिनट के लिए हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। और अब हम इसे पलट लेते हैं। एक मिनट मैंने सेक लिया है और देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तो हमें पलटते वक्त हमें बटर लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने पहले से ही ब्रेड में बटर लगाया हुआ है। तो लीजिए अब एक मिनट हो गया, हमारा ये ग्रिल sandwich रेडी है। देखिए हमें ग्रिल की भी ज़रूरत नहीं पड़ी और फटाफट हमारी दो तरह के sandwich बन करके तैयार हो गई। आप इस तरह से वेजिटेबल काट करके और ये सारे मिक्सर मिक्स करके आप फ्रिज में रख सकते हैं और जब भी आपको या बच्चे को खाने का मन हो आप इस तरह से तैयार कर सकते हैं। तो कैसा लगा फ्रेंड बताइएगा। तो एंजॉय कीजिए। Bye bye.